इस समय हम नीमच क्रशिव उपजमेंडी की लहसुन बंडी में मौझूद हैं आज भाव की बात करें तो जो भाव है देशी के नियूंतम छे अजार साथ अजार से लेकर अधिकतम मान लिजे आपकी 11,000 रुपे कट्टी किंटल जा रही है पुछ अच्छा है तो उसमें और 100 तीन रुपे की तेजी है वहीं दूसरी बात करें हम उटी लहसुन की तो उटी लहसुन के दामों में भी आज उचाल देखा जा रहा है करीब 1,800 रुपे की तेजी देखी जा रही है और इसी के साथ-साथ जो भाव हैं 15,000 से लेकर 7,000 के बीच में देखे जा रहा है अब जो 7,000 तक देखे जा रहा है इसमें एक चीज और महत्वकून है कि एक लेसुन का डेहर था करीब 17,000 तक भी गया है तो जिसकी लेसुन अच्छी है उसको दाम अच्छा मिल सकता है लेकिन वह ऐसे का दुका डेहर होते हैं आवक देखे तो तकरीबन 12,000 बोरी के आवक कि और देखने में आए कि मंडी है उसमें बाहर के किसान अब कम आने लगे है तो दूर दराज के किसान 200-200 किलमेटर से दूर से आते ते वो कम है अलागि कुछ किसान है पड़ोसी राजस्तान के तोड़गर जिले से हैं कहां से आया है कितनी लेसुन लेकिया है यह नाम में दो भार पहले नहीं है इसे के लागे था कि यह से मदा तो वह खाया तो वह क्या बाराजार मिकटा फ़्यायाज साथ सुंक करता और अभी इसके क्या उमिद लग रहे कि विद्धिन बारागे उत्विक्ति शुदार लग राग मैं है आप पीछे देख सकते हैं कि निला मी चल रही है और पुछ किसान लोग यहां मौजूद है व्याबारी वी मौजूद है निला झर्म लाया है लोग्त श्या रेख थ है तो जैसा हमको दिखे का वरसे बात करें भाउजिय के अपने डिया रहें अपना प्रशाएब दस बोरी डातव जीटू जीटू है अभी जीटू है तो जो अभी बीच में निकाली थी आपने पहली बारी लाएं तो क्या मिक्स है ठरी है क्या है मिक्स है अच्छा दा मिल्या आपको नोदस हजार लग लग रहा है तो इनको भी अपज लेक्शान है आज बहार का माल मुझे लगता है कि कम दिखाई देरा जो धार राजगार उज्जें जिलेव का आता था वो नहीं है उनका कहना है कि उनने लागत खर्श की उतना तो अभी तो उन काम अच्छे मिलते हैं इस वजह से लोग दूर दराज से आते हैं और वह इसी के चलते यहां भाव में भी अच्छे तेजी और उतार चड़ाव देखने को मिलता रहता है विजीत्राव महांदीक मार्केट टाइंप नहीं है